दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप purana Facebook Account Kaise Open Kar सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपनी पुरानी फेसबुक आईडी को फिर से ओपन करना चाहते हो, उसका अगर आप जो है यूज़र नेम, पासवर्ड और अगर आप जो है ईमेल आईडी वगैरह भूल गए हो, तो किस तरीके से आप जो है अपने पुराने फेसबुक अकाउंट को कैसे आप वापस ला सकते हो, कैसे ओपन कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है। फेसबुक ऐप ओपन करने के बाद दोस्तों, अगर आप फेसबुक एप्लीकेशन का अपना जो है ईमेल आईडी भूल गए हो और पासवर्ड भी अगर आप भूल गए हो और किस तरीके से अगर आपको पता नहीं है कि पुरानी फेसबुक आईडी आपकी कौन सी थी और क्या, उनका पासवर्ड क्या था, उसे कैसे रिकवर करना है, तो आज के इस वीडियो में आपको आसानी से बताऊंगा, जिससे कि दोस्तों बड़ी आसानी से आप जो है अपने पुराने फेसबुक अकाउंट को वापस ला पाओगे। तो सबसे पहले गाइस आपको करना क्या है, आपको अपना मोबाइल नंबर ट्राई, ट्राई करना है। आपको मोबाइल नंबर भी पता नहीं है तो आपके पास जितने भी मोबाइल नंबर है उन सभी मोबाइल नंबर से बारी बारी आपको ट्राई करना है, या फिर आपके पास जितने भी ईमेल आईडी अवेलेबल है उन सभी ईमेल आईडी से आपको ट्राई करना है। किसी न किसी मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी पर आपका अकाउंट ज़रूर से फाइंड होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मोबाइल नंबर डालते हैं। तो आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। सो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली आपको जो है पासवर्ड में आपको कुछ नहीं डालना है। इसके बाद फॉरगॉट पासवर्ड पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद गाइज यहाँ पर अगर आपका जो है अकाउंट फाइंड हो जाता है तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल शो करेगी, अदरवाइज़ यहाँ पर आपको एंटर your phone number का ऑप्शन शो करेगा। तो यहाँ पर आपको फिर से अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको फाइंड your account option पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर से अगर कोई अकाउंट बना हुआ होगा तो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जिस भी फेसबुक आईडी में आपका, अ, मोबाइल नंबर लॉगिन होगा तो वो यहाँ पर आपको इस तरीके से प्रोफाइल शो करेगी। तो यहाँ पर मेरी जो है प्रोफाइल यहाँ पर शो करी है। इस नंबर से मेरा ये वाला फेसबुक अकाउंट बना हुआ है तो इसलिए ये वाली प्रोफाइल मेरी शो करी है। अगर आपकी आपने जो नंबर डाला उस नंबर से आपकी प्रोफाइल नहीं दिख रही है, कोई दूसरी वाली प्रोफाइल दिख रही है, तो आप यहाँ पर ये वाला नंबर हटाने के बाद दूसरा वाला नंबर आप अपना, आपके पास जो भी दूसरा नंबर है वो दूसरा वाला नंबर यहाँ पर आपको डालने के बाद फाइंड अकाउंट पर फिर से क्लिक करना है। और अगर आपको नंबर से नहीं मिल रहा है तो आप अपने आपके पास जितनी भी ईमेल आईडी है उन ईमेल आईडी को बारी बारी से डाल करके आपको ट्राई करना है और किसी न किसी नंबर पर आपका अकाउंट ज़रूर मिलेगा। इसके बाद आपको जो अपना अकाउंट अगर आपको मिल गया तो आपको सिंपली उस, अ, प्रोफाइल पर क्लिक करना। उसके बाद इस तरीके से ये जो है आपका पूरा प्रोफाइल शो करेगा और आपके उस फेसबुक आईडी पर नंबर लिंक होगा वो भी यहाँ पर आपको शो करेगा। उसके बाद आपको करना क्या है, सिंपली कंटिन्यू ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर आपको ओटीपी यहाँ पर आपको डाल देना है। एंटर ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर जो भी ओटीपी आएगा वो यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है।
सो यहाँ पर मैंने ओटीपी डाल दिया। इसके बाद जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, इसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है। और अब गाइज़ यहाँ पर आपको जो है लॉगिन ऑप्शन पर आपको टिक करने के बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर कीप मी लॉगिन, यहाँ पर आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपना नया पासवर्ड सेट करना है। जो भी आप अपना नया पासवर्ड क्रिएट करना चाहते हो, यहाँ पर आपको जो है सिक्स लेटर का आपको जो है पासवर्ड बनाना है। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड जो भी आपको याद रहे वो पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। सो यहाँ पर मैंने पासवर्ड डाल दिया। इसके बाद जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो ओके पर क्लिक करना और गाइस आपकी जो है फेसबुक आईडी लॉगिन हो जाएगी, आपका purana Facebook Account लॉगिन हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा पुराना जो है फेसबुक आईडी ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से गाइस आप अपने पुराने फेसबुक आईडी को ओपन कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।